दोस्तो जानवरों के बीच हमेशा किसी ने किसी बात को लेकर लड़ाईयां चलती रहती है जिन में से कुछ लड़ाईयां कापी ज़्यादा खतनाक होती है तो वहीं कुछ लड़ाईयां कापी ज़्यादा फणी भी होती है और आज जम भी आपको जानवरों से जुड़ी दिखाई पड़ते हैं तो चलिए फिर देर ना करते हैं जल्दी से शुरू करते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को सबसे पहले इस वीडियो में एक सेरों का जुंड बेट कर आराम कर रहा था लेकिन तब आचानक वहाँ पर एक बफेलो का जुंड भी आ जाता है और यहाँ पर आप भी साब साब देखे सकते हैं कि बफेलो के जुंड का साइज कितना जादा बड़ा है और इसमें कितने सारे बफेलो है खेर यहां पर शुरुआत में तो बफेलों के जुंड को देखने के बाद भी ये शेर उसे नजरंदाज कर देते हैं और अपनी जगह पर बेट कर आराम फरमाते रहते हैं पर बाजी तब पलड जाती है जब अग्रेसिव बफेलों इनके पास आकर इनके उपर हमला करने की कोशिस करते हैं तो यहां पर शेर भी उनके अग्रेसिन को देखकर तुरंती भाग कड़े होते हैं लेकिन जोवियो शेरों का ये निर्णे इनके लिए कापे ज़्यादा हितकारी था वरना इतने सारे बफेलों मिलकर बड़ी आसानिसी शेरों का खचुमर बना सकते थी केर दोस्तों बहुत सारी जंगली भेसों को देखकर शेरों के हालत खराब होना लाजमी है लेकिन जब किशी शेर को एक अकिला भेसा मिल जाता है तो शेर उसकी ये हालत करता है जैसा कि आप इस वीडियो के अंदर देखी सकते हैं जहाँ पर बड़ी आसानिसी ये शेर एक जंगली भेसे की गर्दन पर हमला करकी उसका शिकार करने की कोसिस कर रहा है हालांकि यहाँ पर यह ताकत वर वफेलोविस की पकड़ से चूड़ने की कोसिस करते रहता है लेकिन शेर की ताकत के आगे आखिर में यह हार मानी जाता है रन्थमबोर नेशनल पार्क में रिकोर्ड इस वीडियो के अंदर एक टाइगर आराम सी चल रहा होता है लेकिन तब ही अचानक जंगल से निकल कर एक काला भालू आ जाता है और टाइगर को चुनोती डे डालता है और यहां पर कमाल की बात यह भी होती है कि कापी देर तक टाइगर इसके सामने चुपचाप खड़ा भी रहता है लेकिन जब कापी देर तक टाइगर इसे कोई भी परतिकरिया नहीं दिखाता है तो ये भाल अपने दो पेरों पर खड़ाओ कर लड़ाई के लिए तैयार हो जाता है लेकिन साइध याँ पर टाइगर लड़ाई के मूड में नहीं था और इसी वज़े से वो चुपचाब जमीन पर बेट जाता है दोस्तो जानकारी की मताबिक इन दोनों के बीच कोई भी लड़ाई नहीं हुई और आकिर में ये काला भालू वापस जंगल में लोड गया अगली इस वीडियो में कुशिर जमीन पर घहत लगा कर बेटी थी ताकि सामने से आरे एक ब्राउन हाईना का वो बड़ी आसानिशी शिकार कर ली और यहाँ पर ब्राउन हाईना को भी गहत लगाई शेरों का अंदाजा नहीं था इसी वज़े सी वो इनके कापी नजदीक आ जाता है लेकिन तब अचानक ब्राउन हाईना को सको जाता है और उसे शेर दिखाई दे जाते हैं जिसके चलते हैं उसे जोई शेर दिखाई देते हैं तो तुरंती यहाँ से भागने लगता है हालांकी भागते समय ब्राउन हाइना का शियर भी पीछा करते हैं लेकिन आखिर में उपनी जान बचा कर यहां से निकली जाता है अगली स्वीडियो में एक कुत्ता बिना बात एक बंदर से उलजवेटता है जिसके बाद बंदर को कापी ज़दा गुशा आजाता है पंगा ने लेता तो यह बंदर इसे ऐसा सबक ने सिकाता जब बंदर की बात हो रही है तो जरा इस वीडियो को भी देख लीजिए जहां पर एक बंदर कापी देर से एक करगोश को परिशान कर रहा है और यहां पर आप भी साफ साफ देखे सकते हैं कि करगोश इसकी अरकतों से कापी ज़्यादा परिशान हो गया है और इसी वज़े से वो इससे बचकर भागने की कोशिस कर रहा है लेकिन यहां पर चालाक और फुर्तिला बंदर बार बार इस करगोश को पकड़ लेता है और अपने मूँ में पकड़ कर हवा में उठा भी लेता है लेकिन यहां पर इस करगोश के लिए गनिमत की बात यह रहती है कि बंदर इसे कोई भी नुकसान नहीं पोचाता है और इस करगोश के साथ इसे ही कापी देर तक मस्ती करने के बाद इसे यहां से जाने भी देता है अगली इस वीडियो में सड़क के केनारे दो इगवाना लड़ते वे दिखाई दे रहे हैं और यहां पर यह दोनो इगवाना कुछ इस तरह लड़ रहे हैं मतलब इन दोनो इगवाना को देखकर तो यही लगता है कि ये सालों साल की दुस्मनी आज ही निकाल लेंगे खेर दोस्तों जो भी हो इन दोनों इगवाना के बीच लड़ी जा रही है लड़ाई देखने में कापी जदा फनी तो लगी रही है अगली इस वीडियो के अंदर एक तेंद्वा सडक पर टैल रहा होता है और इस दोरान इस तेंद्वे को इस बात की जानकारी नहीं थी कि इसके आसपास एक शेर भी मंडरा रहा है जो कि कापी देर से इस तेंद्वे के उपर नजर रख रहा है और इसके उपर हमला करने के लिए पूरी तरह तयार है और इसी वजह से जब तेंद्वा का ध्यान बठकता है और वो शेर इसकी कापी नजदी का जाता है तो फिर वो अचानक दोड़ कर इसके उपर हमला कर देता है पर यहां पर तेंद्वा भी शेर से कुछ कम नहीं था क्योंकि जो शेर इसके उपर हमला करता है तो यह भी शेर क के अंदर बेट कर आराम कर रहा था लेकिन जोई राइनो को टाइगर दिखाई देता है तो पता नहीं राइनो को क्या हो जाता है और फिर ये तुरंती उसके पास चला जाता है हालाएं कि यहाँ पर सुरुआत में तो टाइगर राइनो को देखकर कोई भी रियक्शन नहीं देता है लेकिन जब राइनो उसके कापी नजदीक चला जाता है तो आखिर में टाइगर भी यहाँ से भाग निकलता है अगली स्वीडियो में कुत्ता भालो के बच्चे को कमजोर समझ लेता है और उससे उलजवेटता है लेकिन यहाँ पर उसकी चाल उसके ओपर भारी प यहाँ पर दो से तिन पालतु कुत्तों को एक साप दिखाई दिता है जिसके बाद यह सबी इसके आसपास आ जाते हैं और इसके सामने भौंकने लगते हैं लेकिन जब इनके भौंकने से साप को कोई भी फरक नहीं पड़ता है तो इसी दोरान मोका पाकर इनमें से एक बड इडियों के अंदर भी एक साप का सामना एक चीडियां से हो जाता है लेकिन यहाँ पर इस चीडियां साप के ऊपर भारी पड़ते हुए दिखाई देती है इसलिए यहाँ पर मोक्य को देखते हुए साप भी भाग कर जान बचाने की कोशिस करता है और पासी में मौजूद एक दरवाजी की दरार में घुसकर अपनी जान बचा भी लिता है अब दोस्तो ज़रा इस कोवा गेंग से भी मिली जी जो की कापी देर सी एक बिली को घेर कर बेटे हैं और यहाँ पर आप भी साप साप देखी सकते हैं कि बेचारी बिलीन कोवा की गेंग से कापी ज़्या अब यह कोई बिली की साथ एसा क्यों कर रहे हैं इस बारे में तो हमें जानकारी नहीं है लेकिन यहाँ पर यह बात आप भी साप दोर पर देखे सकते हैं कि बिली के हालत किस कदर खराब हो रही है दोस्तों यह बात तो आप भी जानते हैं कि जब भी बंदर और कुट्टे का सामना होता है तो यह एक दूसरे की बेंड बजाने पर उतराते हैं अप आतानी यह ऐसा क्यों करते हैं लेकिन इनके बीच होने वाली यह लड़ाईयां वाकए में कापी ज़दा फ़णी भी होती है जिसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं जहां पर एक बंदर से पंगा लेने के लिए एक कुटा छतकें पर हमला करने लग जाता है हालांकि यहां पर यह बंदर भी इसक्यों पर जवाबी हमला करता है लेकिन आखिर में यहां पर यह बंदर हार मान जाता है और चुपचाप यहां से भाग निकलता है तो दोस्तों आसा करते हैं आपको आज की यह वीडियो जरूर पसंद आयोगी अगर हां तो वीडियो को लाइक जरूर करना तो जल्दी मिलते हैं एगले वीडियो में एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई